मेश राशी भाग्य का साथ रहेगा आलच से ना कर भरपूर प्रयास करें व्रसन्यता रहेगी व्यस्तता अधिक रहेगी व्रिश राशी पूजा पाट में व्ये होगा कोट का चहरी वे सरकारी कारयालों में रुके कार्यों में गती आएगी लाब के अवसर हाथ आएंगे पारिवारिक चिन्ता रहेगी लेन देन में जल्दबाजी न करें व्यपार व्यवसाय अच्छा चलेगा नौकरी में चैन रहेगा घर बाहर प्रसन्ता का वातवरं रहेगा प्रमाद न करें मिथुन राशी वाहन वे मशीनरी के प्रियोग में अत्यंत सावधानी की आवशकता है, शारिरिक खानी की आशंका है, क्रोध वे उतेजना पर नियंदरन रखे, कीमती वस्तु में संभाल कर रखे, बनते कामों में बाधा संभव है, चिंता तथा तनाव रहेंगे, आय में निश्चित्ता र जीवन साती के सहयोग से प्रसन्यता रहेंगे, व्यपार व्यवसाय अच्छा चलेगा, नौकरी में सहकर्मी साथ देंगे, मित्रों के साथ समय सुख में व्यतीत होगा, पार्टनरों से मद्भेद दूर होंगे, भागे का साथ रहेगा सिहराशी प्रभाव बढ़ेगा, किसी आननदायक आयोजन का कारेक्रम बन सकता है, मनोरंजन के साधन भरपूर मिलेंगे, विध्यार्थी वर्ग सफलता हासिल करेगा, धकान वे कमजोरी रह सकती है, भे रहेगा तुलाराशी कोई बुरी खबर की प्राप्ति की संभाव ना है, स्वास्त का पाया कमजोर रहेगा, किसी व्यक्ति से कहा सुनी हो सकती है, दोड़ धूप अधिक होगी, व्यपार की गती धीमी रहेगी, नौकरी में अपेक्षाएं बढ़ेंगी, तनाव रहेगा, दूसरों के उकसाने म ना आए, प्रिश्चिक राशी, शत्रों का प्रभाव होगा, थोड़े प्रयास से ही कारे सिद्ध होंगे, समाध सेवा करने की प्रेणा मिलेगी, मान सम्मान मिलेगा, आएके नए स्रोत प्राप्त हो सकते हैं, नौकरी में प्रभाव बढ़ेगा, किसी व्यक्ति से विवा अध हो सकता है, धनुराशी, घर में अतितियों का आगमन हो सकता है, किसी मांगलिक कारे में भाग लेने का अफसर प्राप्त हो सकता है, शुब समाचार प्राप्त होंगे, धनलाब में निरंतरता बनी रहेगी, नौकरी में चैन रहेगा, परिवार में चिंता बनी रह सकती मकर राशी आर्थिक स्थिती बिगड सकती है विवाद से दूर रहे जोखिम विजमानत के कारे टाले बंते कामों में देरी होगी चिंता तथा तनाव रहेंगे आये में निश्चिता रहेगी स्वास कमजोर रह सकता है मीन राशी बकाय वसूली के प्रयास सफल रहेंगे यात्रा मनोकूल रहेगी नई काम का प्रारंब हो सकता है आर्थिक स्थिती सुधरेगी नौकरी में प्रभाव बढ़ेगा व्यस्तता के चलते ठकान हो सकती है उत्साह में प्रसन्यता से कारे कर पाएंगे तो ये था आप लोगों का अपना राशी फड़े आप सभी का दिन शुब रहे धन्यवाद